हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि बढ़िया है। ठीक है, मैं भी बढ़िया हूँ। चलिए, आज जो है Hire Purchase चैप्टर आपका जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो जो है काफ़ी सारे चैप्टर जो है प्रोवाइड ऑलरेडी कर रखे हैं। प्रेफरेंस शेयर है, बोनस है, राइट इशू है, ठीक है, वो सारे जो है प्री पोस्ट डिबेंचर सारे चैप्टर्स प्रोवाइड कर रखे हैं। हाल ही में इन्वेस्टमेंट अकाउंट भी प्रोवाइड कर दिया है। और अब हम जो है Hire Purchase स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपके सारे बहुत सारे जो है मैसेजेस एंड कमेंट्स मिल रहे हैं कि काफ़ी अच्छा वीडियो बना है, कॉन्सेप्ट भी अच्छे से पढ़ा है, तो थैंक यू वेरी मच। आपकी कमेंट्स और मैसेजेस से काफ़ी मोटिवेशन मिलता रहा है। और बस इसी तरीके से अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करवाइए कि अपनी ही चैनल है, ठीक है। चलिए Hire Purchase स्टार्ट करने जा रहे हैं। वही हमारी ट्रिक रहेगी, ये आपका मटेरियल बैच है तो क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट है सबसे पहले वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद जो है क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। वही हमारी जो ट्रिक है रहनी है। चलिए Illustration नंबर वन पे आइए। सबसे पहले Illustration नंबर वन पे आइए। Illustration नंबर वन में जो है आपको पढ़ाने से पहले उसका जो कॉन्सेप्ट है वो डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे बड़े ध्यान से सुनिएगा कि Illustration वन जो है आप स्टार्ट कर रहे हैं तो हमारा जो ट्रिक रहा है, अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियो देखे तो आपको पता होगा कि हर एक क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होती है वो मैं आपको ऊपर पेज के ऊपर लिखवाता हूँ, तो आप भी वहीं लिखेंगे। देखिए पेज नंबर नहीं देखना है, हो सकता है कि मेरी पीडीएफ जो है ओल्ड हो और आपकी मॉड्यूल न्यू हो, ठीक है, तो पेज आगे पीछे हो सकता है, या फिर मेरी पीडीएफ न्यू है आपकी मॉड्यूल ओल्ड है तो पेज नंबर जो है आगे पीछे हो सकता है। लेकिन आपको लिखना कहाँ है, जो इलस्ट्रेशन के ऊपर जो नोट लिखा हूँ वहाँ पे लिखना है। जैसे कि ये नोट आपको लिखवा रहा हूँ तो Illustration वन जहाँ पे आपका है वहाँ पे आप लिखेंगे, Illustration वन जहाँ पे आप वहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। चलिए नोट क्या है आप देख लीजिए ज़रा। नोट है आपको अगर क्वेश्चन में, बड़े ध्यान से सुनिए, अगर आपको क्वेश्चन में कैश प्राइस गिवन है, ठीक है, तो सीधा चलना है, और कैश प्राइस नहीं गिवन है तो उल्टा चलना है दो बार, उल्टा चलेंगे दो बार, ऐसा यहाँ पे लिखा गया है। क्या मतलब होता है, सबसे पहले देखिए Hire Purchase का कोई भी क्वेश्चन आ जाए सबसे पहले आपको यही देखना है कि क्या कैश प्राइस गिवन है, ठीक है। कैश प्राइस अगर गिवन है तो आप यहाँ पे काम करेंगे, सीधा चलेंगे, सीधा ही चलेंगे, ठीक है, आप सीधा चलेंगे। और अगर कैश प्राइस गिवन नहीं है, कैश प्राइस अगर गिवन नहीं है तो उल्टा दो बार चलेंगे। इसका क्या मतलब है अभी क्वेश्चन से समझते हैं। सबसे पहले आप ये नोट यहाँ पे लिख लीजिए, जहाँ पे मैंने लिखवाया है वहाँ पे आप ये नोट लिख लीजिए, क्लियर है। इसे वीडियो आप जो है स्टॉप करके ये सबसे पहले नोट्स लिख लीजिए, ठीक है। अब चलिए Illustration वन डिस्कस करते हैं। इसी के साथ जो है आपको वो मैंने जो आपको कॉन्सेप्ट लिखवाया है वो समझ में आएगा। चलिए देखिए यहाँ पे क्या रखा है, क्या कहा है कि ए परचेज अ ट्रक, ठीक है, नाम में कोई लेना देना नहीं है।
तो वही हमारा जो नाम नहीं पढ़ते। तो ए परचेज अ ट्रक, यहाँ पे ट्रक परचेज करा गया है on the Hire Purchase basis पे। तो ये समझ में आ गया कि Hire Purchase का क्वेश्चन है। तो मैंने आपको बताया सबसे पहले क्या आपका स्टेप रहेगा। स्टेप ये रहेगा कि पूरा क्वेश्चन पढ़ लो, कहीं पे आपको कैश प्राइस गिवन है या नहीं है ये आपको डिसाइड करना है, ठीक है। कहीं पे कैश प्राइस गिवन है या फिर नहीं है वो आपको देख लेना है। तो यहाँ पे कह रखा है कि C is required to pay seventy thousand down payment, ठीक है, fifty three thousand at the end of first year, forty nine thousand at the end of second year और fifty five thousand at the end of third year यहाँ पे कह रखा है। और इंटरेस्ट चार्ज जो है वो कह रखा है कि टेन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट चार्ज होगा। You are required to calculate cash price of the truck and interest paid with each amount. हर एक अमाउंट में कितना इंटरेस्ट छुपा हुआ है वो आपको बताना है। अब क्या मतलब होता है डाउन पेमेंट का, क्या मतलब होता है इंटरेस्ट का, क्या मतलब होता है कैश प्राइस का, आइए समझिए। देखिए एक एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। सबसे पहले तो समझिए कि कैश प्राइस का मतलब होता है मेन वैल्यू। क्या मतलब होता है मेन वैल्यू, मतलब आइए समझते हैं। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे मान लीजिए एक एग्जांपल देता हूँ, मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स यहाँ पे उन्होंने एक ट्रक परचेज करा है, किन के पास से, वाई के पास से। ट्रक की प्राइस है फाइव लाख रुपीज़। ट्रक की प्राइस कितनी है, फाइव लाख रुपीज़, ठीक है। ट्रक की प्राइस फाइव लाख रुपीज़ है। अब सुनिए, अब यहाँ पे वाई ने जो है इन्हें इंस्टॉलमेंट कर दिया है। एक्स ने कहा कि भैया एक साथ तो फाइव लाख रुपीज़ नहीं है, आप एक काम कीजिए हफ्ते से कर दीजिए। तो मिस्टर वाई ने कहा ठीक है। सबसे पहले तो आपको एक काम करना होगा। मिस्टर एक्स ने कहा क्या काम करना है, वाई ने कहा सबसे पहले तो एक लाख रुपए, वन लाख रुपीज़ आपको अभी पेमेंट करना होगा। अभी पेमेंट करने के साथ जो है आपको ट्रक मिल जाएगा। मिस्टर एक्स ने कहा ठीक है, वन लाख रुपीज़ हम पे कर देंगे। तो वन लाख रुपीज़ अभी पेमेंट करोगे, उसके बाद जब फर्स्ट ईयर का एंड आएगा, ठीक है, अभी आप ट्रक ले जाओ, फर्स्ट ईयर के एंड में मैं आऊँगा और आपको जो है वन लाख रुपीज़ आपको वापस पे करना है, ठीक है, वन लाख रुपीज़ आपको वापस पे करना है। मान लीजिए यहाँ पे वन लाख रुपीज़ पेमेंट करना है, ठीक है, वो प्लस आपको टेन परसेंट इंटरेस्ट भी देना है, ठीक है, इंटरेस्ट भी देना है। मिस्टर एक्स ने कहा इंटरेस्ट किस बात का, तो वाई ने कहा भैया अमाउंट जो है वो बाद में दे रहे हो, ठीक है, तो इंटरेस्ट तो बनता ही है, सीधी सी बात है। बैंक में भी आप लोन लेते हो तो जितने टाइम तक आपने लोन नहीं पे किया उतने टाइम, उतने टाइम तक जो है आप इंटरेस्ट पे करते हो। तो मिस्टर एक्स ने कहा हाँ जी हाँ जी हाँ याद आ गया, ठीक है, तो टेन परसेंट इंटरेस्ट पे कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसके बाद जब आप सेकेंड इंस्टॉलमेंट पे करोगे वहाँ पे भी वन लाख रुपीज़ आप जो है वापस पेमेंट कर दोगे और प्लस टेन परसेंट इंटरेस्ट। इस तरीके से जो है उन्होंने थर्ड, फोर्थ, इस तरीके से जो है यहाँ पे कैलकुलेशन करके वाई ने जो है एक्स को दे दी कि इस तरीके से जो है आप टोटल हमारा अमाउंट पे करोगे टोटल फाइव लाख रुपीज़ का। क्लियर है? टोटल फाइव लाख रुपीज़ का आप अमाउंट पे करोगे। तो एक्स ने कहा ठीक है, हमें यहाँ पे मंजूर है कि आपने जो जिस तरीके से कैलकुलेशन की है हम इस तरीके से पेमेंट कर देंगे। ठीक है जी, हम इस तरीके से पेमेंट कर देंगे। ओके, तो मिस्टर वाई ने कहा ठीक है, तो सबसे पहले तो अभी एक काम कीजिए, वन लाख रुपीज़ पे कर दीजिए। तो मिस्टर एक्स ने वन लाख रुपीज़ पे कर दिया। फिर फर्स्ट ईयर के एंड में जो है टेन परसेंट जो है पे करेंगे इंटरेस्ट। तो अब यहाँ पे मुझे बताना, अब आप क्वेश्चन में मुझे बताना, अब आप मुझे बताना, वन लाख रुपीज़ तो वो पे कर देंगे, लेकिन इंटरेस्ट कितने अमाउंट पे पे करेंगे ये बताइए मुझे। तो आप तो बड़े ही होशियार हैं, इंटेलिजेंट है, आपने तुरंत कह दिया कि सर जी समझिए कि वन लाख रुपीज़ तो हमें पे करना था। आपने कहा वन लाख रुपीज़ पे करना था, फाइव लाख रुपीज़ में से सबसे पहले तो वन लाख डाउन पेमेंट कर दिया, तो बचते हैं फोर लाख रुपीज़। ठीक है जी, अब मैंने कहा ठीक है, आगे बताइए। आपने कहा कि फोर लाख रुपीज़ बचते हैं, फर्स्ट ईयर के एंड में जो है हम पे कर रहे हैं, तो फोर लाख रुपीज़ मैंने फर्स्ट ईयर के एंड तक तो यूज़ करे हैं, इस तरीके से समझिए। मैंने कहा ठीक है, तो आप समझा रहे हैं मुझे कि फोर लाख रुपीज़ पे टेन परसेंट का इंटरेस्ट पे करेंगे। मैंने कहा बिल्कुल सही है, टेन परसेंट का इंटरेस्ट मतलब कि फोर्टी थाउजेंड आप पे करोगे। ठीक है, फोर्टी थाउजेंड आप पे करोगे। ओके, तो मैंने दूसरा सवाल क्वेश्चन पूछा, दूसरा क्वेश्चन पूछा, आपने कहा बोलिए बोलिए, सारे आंसर दे देंगे। ठीक है, तो मैंने दूसरा क्वेश्चन पूछा कि सेकेंड ईयर में जो आप सेकेंड ईयर का एंड होगा तब आप वन लाख वापस पे करोगे और टेन परसेंट प्रीमियम पे करो और टेन परसेंट इंटरेस्ट पे करोगे। तो ये जो टेन परसेंट इंटरेस्ट पे करोगे वो कितने फोर लाख पे पे करोगे? आपने कहा नहीं नहीं, आपने कहा ना जी सर। तो मैंने कहा कितने अमाउंट पे पे करोगे? आपने कहा कि फोर लाख रुपीज़ तो पहले बनता था, जिसमें से फर्स्ट ईयर में मैंने वन लाख रुपीज़ तो पे कर दिया, फिर मैं वापस वो वन लाख पे इंटरेस्ट क्यों पे करूँ? भाई आपने क्या कहा, आपने सीधी बात करी, आपने सीधी बात करी कि फर्स्ट ईयर में मैंने फोर लाख रुपीज़ पे इंटरेस्ट तो पे कर दिया, प्लस मैंने वन लाख रुपीज़ भी पे कर दिया था। ठीक है, इंटरेस्ट भी पे करा और वन लाख रुपीज़ भी पे करा, अब बनता था थ्री लाख रुपीज़, तो इंटरेस्ट भी मैं थ्री लाख रुपीज़ पे ही दूंगा ना, सीधी सी बात है। अब मैं फोर लाख रुपीज़ पे क्यों दूँ? अब यहाँ पे मैं जो इंटरेस्ट दूंगा वो थ्री लाख रुपीज़ पे दूंगा, सीधी सी बात है। अब मैं फोर लाख रुपीज़ पे थोड़ी ना दूंगा, क्योंकि वन लाख रुपीज़ तो मैंने आपको ऑलरेडी पेमेंट कर दिया था फर्स्ट ईयर के एंड में। मैंने कहा बात तो सही लग रही है। तो मैंने थर्ड क्वेश्चन पूछ लिया, मैंने थर्ड क्वेश्चन ये पूछ लिया कि थर्ड ईयर में भी आप जो है वन लाख पेमेंट करोगे? आपने कहा हाँ जी। प्लस टेन परसेंट इंटरेस्ट भी पे करोगे? आपने कहा हाँ जी। तो मुझे अब बताओ कि कितना इंटरेस्ट यहाँ पे अब पे करोगे? आपने कहा देखो सर जी बहुत ही बात सिंपल है, थ्री लाख रुपीज़ आपके सेकेंड ईयर में बनते थे, जिसमें से वन लाख रुपीज़ वापस हमने पे कर दिया, मैंने कहा हाँ जी वो तो मिल चुके। तो आपने वन लाख रुपीज़ पे कर दिए, अब आपके बनते हैं अब टू लाख रुपीज़, अब आपके बनते हैं टू लाख रुपीज़ अमाउंट। तो सीधी सी बात ये टेन परसेंट जो इंटरेस्ट पे करोगे वो टेन टू लाख रुपीज़ पे पे करोगे, मतलब कि यहाँ पे बनता कितना इंटरेस्ट अमाउंट है, ट्वेंटी थाउजेंड। मैंने कहा थ्री लाख रुपीज़ पे पे नहीं करोगे? आपने कहा थ्री लाख रुपीज़ पे क्यों पे करें? क्योंकि वन लाख, वन लाख तो जो है सेकेंड ईयर के एंड में जो है हमने वन लाख भी तो पे करना था, इंटरेस्ट तो थर्टी थाउजेंड पे कर था और वन लाख जो है वो भी पे करा था, तो वन लाख तो यहाँ पे कटना चाहिए, उस पर हम इंटरेस्ट क्यों पे करें जो वन लाख रुपीज़ हमने ऑलरेडी पे कर दिया है, तो उस पर इंटरेस्ट किस बात का है ना। तो टू लाख रुपीज़ पे आपने जो है ट्वेंटी थाउजेंड का इंटरेस्ट पे कर दिया। मैंने कहा ठीक है जी। और एक क्वेश्चन पूछ लिया कि जो लास्ट इंस्टॉलमेंट है, जो फोर्थ इंस्टॉलमेंट, वहाँ पे भी आप वन लाख पे करोगे? आपने कहा हाँ जी, अब लास्ट इंस्टॉलमेंट है तो वहाँ पे वन लाख पे करके बात ख़त्म कर देंगे। तो मैंने कहा इंटरेस्ट भी बनता होगा? आपने कहा हाँ जी। तो इंटरेस्ट फोर्थ ईयर में इंटरेस्ट कितना पे करोगे वो बता दो। आपने कहा देखो सर जी बहुत ही सिंपल सी बात है, टू लाख रुपीज़ तो आपका जो है थर्ड ईयर के एंड में बनता था, ठीक है, जिसमें से हमने वन लाख थर्ड ईयर के एंड में वन लाख रुपीज़ पे करके जो है इसे अमाउंट को कम कर दिया था। और मैंने कहा हाँ जी हाँ वन लाख तो आपके मिल चुके थे मुझे। तो आपने कहा, आपने कहा वन लाख रुपीज़ अब बनते हैं, तो ये जो टेन परसेंट है, टेन परसेंट है वो वन लाख रुपीज़ पे बनेगा, ठीक है। आपने कहा जो टेन परसेंट है वो वन लाख रुपीज़ पे बनेगा, मतलब कि ten thousand, ten thousand amount आपका इंटरेस्ट बनेगा जो लास्ट ईयर में। मैंने कहा बात तो बड़ी सिंपल और अच्छी बात है, ठीक है। तो हाँ जी मैंने कहा ठीक है, सारा बात क्लियर है, ठीक है। तो अब मैं देख रहा हूँ, क्या देख रहा हूँ, अब मैं देख रहा हूँ कि इंटरेस्ट का अमाउंट जैसे जैसे आप इंस्टॉलमेंट पे करते जा रहे हो, जैसे जैसे आप इंस्टॉलमेंट पे करते जा रहे हो, इंटरेस्ट का अमाउंट भी कम होता जा रहा है। तो आपने कहा हाँ जी सर बहुत ही सिंपल सी बात है, पहले फोर लाख रुपीज़ पे करना था तो इंटरेस्ट ऑब्वियसली ज़्यादा होगा फोर्टी थाउजेंड का, ठीक है। फिर हमने जो है वन लाख पे कर दिया तो अब थ्री लाख रुपीज़ पे इंटरेस्ट पे करना है, तो ऑब्वियसली जो है इंटरेस्ट आपका कम होता जाएगा। बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, क्या बात कर रहे हो, ठीक है। मैंने कहा हाँ जी आप तो बहुत ही इंटेलिजेंट है। तो यहाँ पे अब बात करते हैं जो हमारी मेन बात थी, ये आपको एग्जांपल समझाया कि इस तरीके से आपका होता है रियल लाइफ में, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे आपको बताना था कि कैश प्राइस किसे कहते हैं, इंटरेस्ट किसे कहते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से समझिए, कैश प्राइस आपको कहते हैं जो आपकी मेन वैल्यू है, जो असेट की मेन वैल्यू है। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे ये फाइव लाख रुपीज़ तो आप पे कर ही रहे हैं, ये फाइव लाख रुपीज़ तो आप पे कर रहे हैं, प्लस इंटरेस्ट भी पे कर रहे हैं, ये forty thousand, thirty thousand, twenty thousand, मेरी बात समझ रहे हैं। फाइव लाख रुपीज़ तो आपको पे करना ही करना है, प्लस आपको जो है इंटरेस्ट भी पे करना है, क्योंकि Hire Purchase के बेसिस पे।
ठीक है। तो कैश प्राइस का मतलब होता है जो मेन प्राइस है, इंटरेस्ट जिसमें मिला हुआ नहीं है, जो मेन प्राइस है, जो आपकी ट्रक की एग्जैक्ट प्राइस है वो कितनी है, पाँच लाख रुपए का ट्रक है। आपने सुना होगा, आपने क्या सुना होगा, आपने सुना होगा कि भैया आप कोई पूछ रहा है कि कितने में परचेज़ करा, आप कहोगे कि फाइव लाख रुपीज़ में परचेज़ करा था, ठीक है। मान लीजिए इसी एग्जांपल के साथ समझे तो इसी एग्जांपल को लेते हैं, इसे मिटा देता हूँ, जो एग्जांपल हमने दिया उसी एग्जांपल में देखते हैं। पाँच लाख रुपए का ट्रक था, ठीक है, और फाइव लाख रुपीज़ आपने जो है इस तरीके से पेमेंट भी करी है, ठीक है। और यहाँ पे कहा गया है कि आपने इंटरेस्ट भी पे करा है, इंटरेस्ट का ज़रा टोटल लगाइएगा, फोर्टी थाउजेंड पहले, फिर उसके बाद सेकंड में थर्टी थाउजेंड, फिर उसके बाद ट्वेंटी थाउजेंड और प्लस टेन थाउजेंड जो है आपने पेमेंट करा, टोटल वन लाख रुपीज़ का पेमेंट करा। फिफ्टी थाउजेंड फाइव लाख रुपीज़ तो पे करा ही करा है, देख लीजिए one lakh one lakh one lakh इस तरीके से ये तो आपने पेमेंट करा ही करा है, ठीक है। प्लस आपने इंटरेस्ट भी पे करा है वन लाख का टोटल आपने जो है यहाँ पे ये टोटल आपका इंटरेस्ट कितना बनता है, टोटल आपका इंटरेस्ट बनता है वन लाख, ठीक है। और ये जो फाइव लाख रुपीज़ है वो तो आपने पे करा ही करा है, फाइव लाख प्लस आपने इंटरेस्ट भी पे करा है वन लाख, टोटल आपने सिक्स लाख रुपीज़ पे करे ट्रक के लिए। अब मैंने आपसे पूछा, आप कहीं पे रास्ते से निकल रहे थे और आप मुझे मिल गए जी, तो मैंने आपको तुरंत पकड़ लिया, पूछा कि रामू भैया आपने ट्रक परचेज़ करा है? आपने कहा हाँ जी ट्रक परचेज़ करा है। मैंने कहा कितने में परचेज़ करा है? आपने कहा सिक्स लाख रुपीज़ में परचेज़ करा है, पूरे सिक्स लाख रुपीज़ पे करे हैं। तो मैंने कहा ठीक है, वैसे Hire Purchase के बेसिस पे आपने परचेज़ करा था? आपने कहा हाँ जी Hire Purchase के हिसाब से। तो मैंने कहा कि Hire Purchase के हिसाब से आपने परचेज़ करा है, ठीक है, तो इसमें इंटरेस्ट होगा ना, सिक्स लाख रुपीज़ में आपका इंटरेस्ट मिला हुआ होगा। मैंने पूछा ट्रक की प्राइस कितनी है? आपने कहा भैया पाँच लाख रुपए का जो है ट्रक था और वन लाख रुपीज़ आपने जो है इंटरेस्ट पे करे, तो टोटल मैंने सिक्स लाख रुपीज़ पे करे। तो मैंने कहा ठीक है, मतलब कि आपकी कैश प्राइस जो है, जो मेन वैल्यू जो है वो तो पाँच लाख रुपए है। आपने कहा हाँ जी वो तो पाँच लाख रुपए है, वन लाख रुपीज़ तो इंटरेस्ट पे करा है, ठीक है। मतलब कि जो पाँच लाख रुपए है, जो मेन वैल्यू है वो आपकी कैश प्राइस है। आपने कहा हाँ जी वो कैश प्राइस है। समझ में आ गया? समझ में आया? जो मेन प्राइस है उसे हम कैश प्राइस कहेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे सिक्स लाख रुपीज़ में आपकी मेन प्राइस कितनी है, फाइव लाख रुपीज़, जो आपकी कैश प्राइस है। बाकी का क्या है, बाकी का इंटरेस्ट है, इसे इंटरेस्ट कहते हैं। ये जो वन लाख रुपीज़ है इसे इंटरेस्ट कहते हैं, और जो ये फाइव लाख रुपीज़ है उसे जो है हम कैश प्राइस कहते हैं, ठीक है जी, क्लियर है।
ओके, तो कैश प्राइस आपको क्लियर है कि कैश प्राइस किससे कहते हैं। बहुत ही बड़ा एग्जांपल आपको दे दिया है ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही अच्छे से क्लियर हो। आइए अब यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे दे रखा था क्वेश्चन, और सबसे पहला स्टेप हमारा रहता था कि आपको कैश प्राइस गिवन है या नहीं है वो कैलकुलेट करना। तो क्वेश्चन में मैंने देखा कि कहीं पे भी कैश प्राइस आपको गिवन नहीं है, डाउन पेमेंट गिवन है, हफ्ता गिवन है, फर्स्ट ईयर का, सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का, लेकिन कैश प्राइस कहीं पे भी गिवन नहीं है। अगर कैश प्राइस गिवन नहीं है तो मैंने जैसे कि बताया कि उल्टा चलेंगे दो बार, उल्टा चलेंगे दो बार। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है पहली बार आप उल्टा चलेंगे, पहली बार फर्स्ट टाइम जो है आप उल्टा चलेंगे। जो फर्स्ट टाइम आपका उल्टा चलना है वो कब है? फर्स्ट टाइम आपको उल्टा चलना है यहाँ पे, फर्स्ट टाइम इंटरेस्ट में उल्टा चलना है। किसमें? इंटरेस्ट रेट में, इंटरेस्ट रेट में उल्टा चलना है। और second time, second time instalment में, इंस्टॉलमेंट में ये डबल एल हो गया, चलिए इंस्टॉलमेंट में जो है आपको उल्टा चलना है। उल्टा दो बार चलेंगे तो दो बार, पहली बार आप उल्टा कब चलेंगे? इंटरेस्ट रेट में, और दूसरी बार इंस्टॉलमेंट में। क्लियर समझ में आ रहा है? पहली बार इंटरेस्ट में और सेकेंड बार जो है इंस्टॉलमेंट में। पहली बार इंटरेस्ट में किस तरीके से बताओ ज़रा। हमने कहा लो जी आप थोड़ा सा शांति बनाए रखिए, हम बताएंगे, ठीक है, कहाँ भागे जा रहे हैं। तो इंटरेस्ट रेट में किस तरीके से होगा? इंटरेस्ट रेट में आपका जितना भी इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट रेट कितना है क्वेश्चन में टेन परसेंट। आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला बनाना है, आपको फॉर्मूला याद रखना है। कौन सा फॉर्मूला याद रखना है? टेन, आपका जो फॉर्मूला है वो लिखवाता हूँ, R divide by R divide by R plus hundred. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये उल्टा फॉर्मूला है जी, क्योंकि यहाँ पे आपका जो इंटरेस्ट गिवन है वो नहीं लेना है, टेन परसेंट गिवन है वो नहीं लेना है आपको, उससे जो है इकड़म तिकड़म करना है। उसमें क्या इकड़म तिकड़म करना है आपको, ये फॉर्मूले के हिसाब से आपको जो है इसमें वैल्यू पुट करनी है। टेन परसेंट are का मतलब क्या है? आर का मतलब है यहाँ पे रेट, are का मतलब जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? Ten divide by one hundred ten, ये आपको लेना है, ठीक है। इंटरेस्ट रेट आपको ये लेना है। क्यों ये लेना है, क्यों लेना पड़ा, क्यों लेना पड़ा? क्योंकि यहाँ पे कैश प्राइस नहीं गिवन है, ठीक है। हर बार मैं रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाए कि कैश प्राइस गिवन नहीं है, इसलिए हमने ये दो स्टेप उल्टे करे। अच्छा सर ये बता दो कि अगर कैश प्राइस गिवन होता तो ये हमें करना पड़ता, ये हमें नहीं करना पड़ता।
तो फिर क्या करना पड़ता? शांति बनाई रखिए। Illustration फोर आपके लिए मस्त बनाए रखा है आईसीएआई ने, ठीक है, जहाँ पे कैश प्राइस ऑलरेडी गिवन है और हम वहाँ पे कैलकुलेशन देखेंगे। फिलहाल आप ये देखिए कि कैश प्राइस अगर गिवन नहीं है तो किस तरीके से कैलकुलेशन होगी। पहला स्टेप आपको समझ में आया, इंटरेस्ट रेट को उल्टा करना है। उल्टा मतलब हमारा जो फॉर्मूला है वो लेना है, R divide by R plus hundred, ठीक है। दो बार उल्टा करेंगे, पहली बार मैंने उल्टा आपको समझा दिया, दूसरी बार इंस्टॉलमेंट को उल्टा करेंगे, मतलब इंस्टॉलमेंट आपको गिवन है, कितने टोटल इंस्टॉलमेंट है, थ्री इंस्टॉलमेंट है यहाँ पे गिवन है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, तो उसे उल्टा लिखेंगे, उसे उल्टा लिखना है। इंस्टॉलमेंट थ्री है ना, तो यहाँ पे पहले थर्ड इंस्टॉलमेंट लिखना, फिर सेकंड लिखना और फिर फर्स्ट लिखना। <clears throat> समझ में आ रहा है, ठीक है। और वो जो इंस्टॉलमेंट है fifty three thousand, forty nine thousand और फिफ्टी फाइव थाउजेंड, इस तरीके से इसे लिख देना। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने कैलकुलेशन भी बता रखी है। सबसे पहले यहाँ पे एक काम करता हूँ मैं, जो यहाँ पे मिटा देता हूँ थोड़ा सा। देखिए आपका एक जनरल डाउट रहता है, वो बेहतर, वो सबसे पहले बेहतर तरीके से बता दूँ कि क्या डाउट होता है कि मॉड्यूल में, आईसीएआई मॉड्यूल में जो है डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट यूज़ करते रहते हैं, तो क्या हमें भी इस तरीके से कंफ्यूज होते हुए डिफरेंट डिफरेंट जो फॉर्मेट है वो यूज़ करने हैं? बिल्कुल भी नहीं। देखिए फॉर्मेट आपका सिंपल सा है, वही आपको यूज़ करना है। कौन सा फॉर्मेट आपको सिंपली जो है Hire Purchase का कभी भी क्वेश्चन आ जाए, आपको सिंपली तीन कॉलम बना लेने हैं, एक इंटरेस्ट कॉलम, इंटरेस्ट कॉलम, एक इंस्टॉलमेंट कॉलम, ठीक है, और तीसरा कैश प्राइस कॉलम, ठीक है। ये तीन कॉलम आपको बना लेने हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? ये तीन कॉलम आपको बना लेने हैं, ठीक है। ये तीन कॉलम आपको बना लेने हैं। ये तीन कॉलम से आपका क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा। अब बड़े ध्यान से सुनिए, अब बड़े ध्यान से सुनिए कि आपको यहाँ पे समझ में आना चाहिए, क्या आना चाहिए कि कैश प्राइस का मतलब होता है मेन वैल्यू, इंटरेस्ट का मतलब होता है जो आप इंटरेस्ट पे करते हैं कैश प्राइस पे, ठीक है। कैश प्राइस में अगर इंटरेस्ट मिला दो, कैश प्राइस में अगर इंटरेस्ट मिला दो तो आपको मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा इंस्टॉलमेंट, ठीक है। इसका मतलब सर ये हुआ, इसका मतलब सर ये हुआ कि अगर कैश प्राइस में अगर कैश प्राइस में अगर interest amount, interest amount add कर दिया जाए तो क्या हमें, क्या हमें इंस्टॉलमेंट अमाउंट मिलेगा? जी बिल्कुल, तो हमें इंस्टॉलमेंट अमाउंट मिलेगा, ये एम, ठीक है। अगर कैश प्राइस में इंटरेस्ट मिला दो तो हमें इंस्टॉलमेंट अमाउंट मिलेगा, क्लियर है। तो इससे अच्छा जो है आप एक काम करिए, आपको जो है ये मैं फॉर्मेट में ही चेंज करके देता हूँ। क्या चेंज करना है, सेकंड कॉलम आप हमेशा, सेकंड कॉलम आप हमेशा कैश प्राइस का बनाइए, ठीक है। सेकंड कॉलम जो है आप कैश प्राइस का बनाइए, और जो लास्ट में है इंस्टॉलमेंट का कॉलम बनाइए, ठीक है, इंस्टॉलमेंट का कॉलम बनाइए, ठीक है। ये आपका एक फॉर्मेट बस बैठ जाना चाहिए, ठीक है। तो इस फॉर्मेट को जो है, इस फॉर्मेट को जो है आप, इस फॉर्मेट को जो है यहाँ पे आप लिख लेंगे, क्वेश्चन में आप जो है लिख लेंगे। कहाँ पे आप जो है क्वेश्चन में लिखेंगे, यहाँ पे ऊपर यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप जो है ये फॉर्मेट लिख लीजिए, यहाँ पे मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ जाए। क्लियर है? देखिए इसे थोड़ा सा यहाँ पे छोटा कर देते हैं। तो आप भी यहाँ पे कहीं पे जो है आप अपने तरीके से फाइंड आउट कर लीजिए, यहाँ पे जगह पे कहीं पे भी आया फॉर्मेट आप जो है लिख लीजिए। फॉर्मेट आपका सिंपल है, तीन कॉलम बनानी है, इंटरेस्ट, कैश प्राइस और इंस्टॉलमेंट, ठीक है। चलिए, जैसे कि यहाँ पे सॉल्यूशन मैंने आपको इस तरीके से ही बताया है ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले बड़े ध्यान से सुनिए। सबसे पहले तो आप जो है यहाँ पे इंस्टॉलमेंट को उल्टा लिख देंगे, थर्ड ईयर, सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर और डाउन पेमेंट, ठीक है। सबसे पहले आपने ये लिखा। इसके बाद बड़े ध्यान से सुनिए, इसके बाद आपको करना है जो क्वेश्चन में गिवन अमाउंट है इंस्टॉलमेंट की, वो आपको सबसे पहले लिखनी है, fifty five thousand, forty nine thousand, fifty three thousand और सेवेंटी थाउजेंड। क्लियर है, ये आपने लिख लिया। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको करना है स्टार्टिंग इंटरेस्ट कैलकुलेशन की। एक काम करता हूँ, मैं इसे मिटा देता हूँ, आपके साथ जो है कैलकुलेशन करूँगा, आपके साथ जो है कैलकुलेशन करूँगा। तो देखिए कैलकुलेशन सबसे पहले आपको ये समझ में आया कि उल्टा अमाउंट लिख दिया, इंस्टॉलमेंट अमाउंट ऑलरेडी गिवन थी, इंस्टॉलमेंट अमाउंट की हमने प्राइस यहाँ पे लिख दी है कि fifty five thousand, forty nine thousand और फिफ्टी थ्री थाउजेंड। अब याद रखिए कि डाउन पेमेंट में कभी भी, डाउन पेमेंट में कभी भी आपका इंटरेस्ट नहीं बनता है, ठीक है, क्योंकि वो तुरंत पे किया जाता है। तो सेवेंटी थाउजेंड जो आपको क्वेश्चन में डाउन पेमेंट गिवन है, वो डाउन पेमेंट तो आप ऐसे ही लिख लेंगे। उल्टा क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे कैश प्राइस गिवन नहीं थी, बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो कैश प्राइस गिवन नहीं थी इसलिए हमने यहाँ पे उल्टा, जो क्वेश्चन में गिवन था इतना हमने यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं, अब स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले आप इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है। इंस्टॉलमेंट में क्या मिला हुआ था, इंस्टॉलमेंट का मतलब होता है, इंस्टॉलमेंट का क्या मतलब होता है, इंस्टॉलमेंट का मतलब होता है cash price plus interest, cash price plus interest, ठीक है। कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट आपका मतलब होता है।
ठीक है, ये मैंने आपको आगे भी बताया था, यहाँ पे भी बता रहा हूँ। तो इसका मतलब क्या ये हुआ कि इंस्टॉलमेंट में से अगर मैं इंटरेस्ट कैलकुलेट करके माइनस कर दूँ तो मुझे कैश प्राइस मिल जाएगा। जी बिल्कुल, ये फिफ्टी फाइव थाउजेंड में से अगर इंटरेस्ट निकाल लो तो आपको कैश प्राइस मिल जाएगा। जी हाँ जी, मिल जाएगा। तो इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेते हैं। इंटरेस्ट कैलकुलेशन के लिए मैंने आपको बता दिया है कि इस तरीके से ही आप कैलकुलेशन करेंगे। Ten divide by one hundred ten आपका ये परसेंटेज है। तो इंस्टॉलमेंट पे आपका हमेशा इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, याद रखिए। एक और नोट, एक और नोट आपका जो यहाँ पे इंटरेस्ट जो है वो हमेशा आपका किस पे कैलकुलेशन होगा, इंस्टॉलमेंट अमाउंट पे, ठीक है, लिख लीजिएगा। तो यहाँ पे इंस्टॉलमेंट अमाउंट कितना है थर्ड ईयर में, फिफ्टी फाइव थाउजेंड। तो थर्ड ईयर में फिफ्टी फाइव थाउजेंड आपका इंस्टॉलमेंट अमाउंट है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है जी, हाँ जी। इंटू करेंगे ten divide by one hundred ten, उल्टा चलेंगे फर्स्ट स्टेप वाला जो मैंने आपको बताया था कैलकुलेशन, ठीक है। तो मैं भी आपके साथ कैलकुलेशन करूंगा, fifty five thousand into ten divide by one hundred ten, ये आपका आंसर आ रहा है फाइव थाउजेंड। ये आपका आंसर आ रहा है, कितना आ रहा है, फाइव थाउजेंड। तो यहाँ पे लिख दिया फाइव थाउजेंड, ये इंटरेस्ट निकल के आ गया। अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए कि इंस्टॉलमेंट कितने अमाउंट का है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड का। इसमें इंटरेस्ट कितना मिला हुआ है, फाइव थाउजेंड का। कैश प्राइस कितना होगा, सीधी सी बात है फिफ्टी फाइव थाउजेंड में से फाइव थाउजेंड माइनस कर दो, कैश प्राइस आपका कितना होगा, फिफ्टी थाउजेंड का। क्या मेरी बात समझ में आई? बहुत ही सिंपल सी बात है। कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट का मतलब होता है इंस्टॉलमेंट। अगर इंस्टॉलमेंट आपको फिफ्टी फाइव थाउजेंड में दे दूँ और कहूँ कि इसमें फाइव थाउजेंड का इंटरेस्ट मिला हुआ है, तो आप मुझे कहेंगे कि फिफ्टी थाउजेंड कैश प्राइस होगा, ठीक है जी। अब सेकेंड ईयर में कैलकुलेशन करते वक्त थोड़ा सा ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है, थोड़ा सा ध्यान ये रखना है, ध्यान से सुनिए। यहाँ पे कैलकुलेशन करते वक्त आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है, यहाँ पे इंस्टॉलमेंट अमाउंट में ध्यान रखना है। अब मैं पूछूंगा आपको कि यहाँ पे सेकेंड ईयर में इंस्टॉलमेंट अमाउंट कितना होगा, आप कहेंगे, तुरंत आंसर देंगे कि इंस्टॉलमेंट अमाउंट होगा फोर्टी नाइन थाउजेंड का, और यहीं पे आपका आंसर गलत होगा, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे नोट भी लिखवाई है कि ऊपर का कैश प्राइस लेना है, ऊपर का कैश प्राइस लेना है जिस ईयर के लिए भी आप कैलकुलेशन कर रहे हैं उसके ऊपर का, जिस ईयर के लिए कैलकुलेशन कर रहे हैं उसके ऊपर का कैश प्राइस लेना है, और नीचे का जो है मतलब कि जिस ईयर के, करंट ईयर में लिख देता हूँ यहाँ पे, करंट ईयर, ठीक है जी।
C Y current year का जो है आपको इंस्टॉलमेंट अमाउंट लेना है, मतलब कि सेकेंड ईयर के लिए आप कैलकुलेशन कर रहे हैं ना, तो सेकेंड ईयर का इंस्टॉलमेंट अमाउंट लेना है फोर्टी नाइन थाउजेंड। ये फोर्टी नाइन थाउजेंड यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये फोर्टी नाइन थाउजेंड यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, फोर्टी नाइन थाउजेंड। इसमें ऐड करना है, ये आपका इंस्टॉलमेंट प्राइस नहीं है एग्जैक्ट, इसमें ऐड करना है, क्या ऐड करना है, ऊपर का कैश प्राइस, सीपी का मतलब कैश प्राइस, ऊपर का कैश प्राइस, कैश प्राइस ऊपर का कितना है फिफ्टी थाउजेंड, इसमें ऐड करना है, इसमें फिफ्टी थाउजेंड ऐड करना है। टोटल लगाइए, टोटल लगाइए forty nine thousand plus fifty thousand, ये आपका आंसर आ रहा है ninety nine thousand, ninety nine thousand ये आपका एग्जैक्ट इंस्टॉलमेंट अमाउंट है। अच्छा, लेकिन सर ये बताओ कि फोर्टी नाइन थाउजेंड में ये ऊपर का फिफ्टी, फिफ्टी थाउजेंड क्यों ऐड करना पड़ा? तो बड़ी सिंपल सी बात है, ऊपर एग्जांपल मैंने ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर रखा है, ठीक है, ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर रखा है। सर जी समझ में थोड़ा तो आ रहा है, लेकिन थोड़ा आप बता देते। जी बिल्कुल बता दूंगा। चलिए देखिए, थर्ड ईयर की यहाँ पे एग्जांपल ले लेता हूँ। यहाँ पे थर्ड ईयर में देखिए, थोड़ा सा थर्ड ईयर में देखिए, थर्ड ईयर में मुझे बताइए, थर्ड ईयर में आपका अमाउंट कितना है, टू लाख रुपीज़ का। आपका टोटल अमाउंट कितना है cash price, cash price two lakh rupees का है, ठीक है। कैश प्राइस कितने का है, टू लाख रुपीज़ का। अब बड़े ध्यान से सुनिए, अगर थर्ड ईयर में से सेकेंड ईयर में जाते हो, जैसे कि हम यहाँ पे गए, यहाँ पे हम थर्ड ईयर में से सेकेंड ईयर में गए, ठीक है, तो थर्ड ईयर में से सेकेंड ईयर में गए तो आप यहाँ पे जा रहे हो और आप बोल रहे हो कि यहाँ पे थ्री लाख रुपीज़ का कैश प्राइस है। क्यों कैश प्राइस थ्री लाख का है? क्योंकि यहाँ पे वन लाख अभी तक पे नहीं किया होगा। थर्ड ईयर में तो आपने जो है थर्ड ईयर में आते हुए वन लाख रुपीज़ पे कर दिया था, लेकिन सेकेंड ईयर में जब आप चल रहा होगा तब आप सेकेंड ईयर का अमाउंट पे कर रहे होगे, ये वन लाख रुपीज़ वाला, ठीक है। तो ये मतलब आप समझिए कि जाने दीजिए इसे, क्योंकि ये आपको जो है एग्जैक्टली समझ में ना आए, लेकिन इतना समझिए कि जब आप थर्ड ईयर का, थर्ड ईयर में मान लीजिए थर्ड ईयर में, तो जहाँ पे थर्ड ईयर में तो सेकेंड ईयर का आपने अमाउंट पे कर दिया होगा, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पे जा रहे हैं उल्टा जा रहे हैं, मतलब कि थर्ड ईयर में से सेकेंड ईयर में जा रहे हैं। अब मुझे बताइए, आप मुझे बताइए कि जब हम सेकेंड ईयर में होंगे तो थर्ड ईयर का अमाउंट क्या पे कर चुके होंगे? सर जी ये क्या बात कर रहे हो, सेकेंड ईयर में अगर हम हैं तो थर्ड ईयर का एडवांस में पेमेंट क्यों करेंगे, सेकेंड ईयर में है तो सेकेंड ईयर का पेमेंट करेंगे। तो हाँ जी वही बात कर रहा हूँ कि ये तब ये फिफ्टी थाउजेंड क्या पे हो चुका होगा? बिल्कुल भी नहीं। सेकेंड ईयर में जो फोर्टी नाइन थाउजेंड है और ये फिफ्टी थाउजेंड है, इसका पेमेंट क्या हो चुका होगा? सर बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट तो थर्ड ईयर में पे करना है।
मेरी बात समझ में आ रही है? यहाँ पे भी वही बात कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो वन लाख है, थर्ड ईयर का जो वन लाख है, क्या सेकेंड ईयर में आप पे कर दोगे? सर जी हम क्यों पे करेंगे भाई, थर्ड ईयर में पे करना है तो थर्ड ईयर में पे करेंगे, सेकेंड, सेकेंड ईयर में क्यों पे करेंगे? तो बस वही बात कर रहा हूँ, वही बात कर रहा हूँ कि अगर यहाँ पे सेकेंड ईयर की कैलकुलेशन कर रहे हैं, कैलकुलेशन सेकेंड ईयर की कर रहे हैं, तो क्या ये फिफ्टी थाउजेंड आपका पे हो चुका होगा? सर जी पे तो नहीं हुआ होगा, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड तो थर्ड ईयर में पे करना है तो थर्ड ईयर में करेंगे। तो बस वही बात कर रहा हूँ कि फोर्टी नाइन थाउजेंड तो आपका सेकेंड ईयर का है ही है, थर्ड ईयर का भी नहीं पेमेंट हुआ है, उसका भी यहाँ पे ऐड करना है और टोटल आपको इस पे इंटरेस्ट निकालना है। ये नाइन्टी नाइन थाउजेंड क्या है, ये नाइन्टी नाइन थाउजेंड आपका क्या है, टोटल इंस्टॉलमेंट है, टोटल इंस्टॉलमेंट है, ठीक है। एग्जैक्ट इंस्टॉलमेंट ये है नाइन्टी नाइन थाउजेंड, ये नहीं है, ये तो आपका सिर्फ और सिर्फ सेकेंड ईयर का इंस्टॉलमेंट है। हमें सेकेंड ईयर में एग्जैक्ट इंस्टॉलमेंट निकालना है, ये नाइन्टी नाइन थाउजेंड है। क्लियर है? तो इस पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे, तो इस पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे ninety nine thousand into ten divide by one hundred ten, तो ninety nine thousand into ten divide by one hundred ten, ये आपका आंसर आ रहा है नाइन थाउजेंड, ये आपका आंसर आ रहा है कितना, नाइन थाउजेंड, ठीक है, नाइन थाउजेंड। तो ये आपका इंटरेस्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे केस प्राइस कितना होगा, ये भी आपका बड़ा ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अब आप, मैं आपको पूछूंगा कि केस प्राइस बता दो, तो आप कहेंगे सर जी बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। मैंने कहा इतना सिंपल है सर? आपने कहा हाँ जी बहुत ही सिंपल है। मैंने कहा बता दो। आपने कहा फोर्टी नाइन थाउजेंड का इंस्टॉलमेंट है, जिसमें से नाइन थाउजेंड आपका क्या है, नाइन थाउजेंड आपका इंटरेस्ट है, तो फोर्टी थाउजेंड आपका केस प्राइस होगा, सीधी सी बात है। और मैं कहूँगा ये गलत है, ये क्या है, गलत है। क्यों गलत है? अगर कोई स्टूडेंट का कोई और आंसर है तो ये वीडियो स्टॉप करके मुझे कमेंट में बताइए कितना होगा। वीडियो स्टॉप करके कमेंट में बताइए आपका क्या आंसर है, ठीक है। चलिए बता दिया, ठीक है। चलिए मैं देख लूँगा कमेंट आपने क्या लिखा है। कमेंट डिलीट नहीं करना, ठीक है, कमेंट डिलीट नहीं करना, गलत हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन कमेंट डिलीट नहीं करना। चलिए फोर्टी नाइन थाउजेंड का आपका कैश इंस्टॉलमेंट नहीं है, इंस्टॉलमेंट असल में है आपका fifteen thousand plus forty nine thousand जो आपका यहाँ पे निकल के आया था नाइन्टी नाइन थाउजेंड, ये आपका इंस्टॉलमेंट है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे गलती नहीं होनी चाहिए आपकी। नाइन्टी नाइन थाउजेंड को आपको लेना है, तो नाइन्टी नाइन थाउजेंड में से आपका अगर इंटरेस्ट माइनस कर दो तो मुझे कैश प्राइस मिल जाएगा। तो नाइन्टी नाइन थाउजेंड में से नाइन थाउजेंड माइनस किया, ये आपका आंसर आ रहा है, ये आपका आंसर आ रहा है नाइन्टी थाउजेंड, जो आपका यहाँ पे कैश प्राइस है। मेरी बात समझ में आ रही है? नाइन्टी थाउजेंड आपका कैश प्राइस है यहाँ पे, समझ में आया? गलती से भी आप फोर्टी नाइन थाउजेंड नहीं लेंगे, क्लियर है? ओके। अब देखिए, अब देखिए, अब फर्स्ट ईयर की कैलकुलेशन कर रहे हैं। अब आप मुझे बताइए कि किस तरीके से कैलकुलेशन होगी। अब आप मुझे बताएंगे, ठीक है। अब मैं आपको नहीं बताने वाला क्योंकि सेकेंड ईयर का मैंने ऑलरेडी कैलकुलेशन करके आपको बता दिया है। अब आप मुझे बताइए कि किस तरीके से कैलकुलेशन होगा, ठीक है। जल्दी से बताइए किस तरीके से। मैंने आपको फॉर्मूला भी लिखवा दिया है, फॉर्मूला भी लिखवा दिया है। कौन सा फॉर्मूला? ये वाला, ऊपर का सीपी लेना है और करंट ईयर का इंस्टॉलमेंट अमाउंट, ठीक है। तो बताइए, चलिए मुझे यहाँ पे इंटरेस्ट निकालना है, किस तरीके से निकालूंगा? सर जी अब तो हमारे दिमाग में सब कुछ बैठ चुका है। मैंने कहा ऐसा है, चलिए बताइए। आपने कहा देखिए इंटरेस्ट आपको कैलकुलेट करना है तो इंस्टॉलमेंट अमाउंट चाहिए। तो मैंने कहा हाँ जी इंस्टॉलमेंट अमाउंट चाहिए। आपने कहा इंस्टॉलमेंट अमाउंट ये नहीं है, आप अब मुझे बता रहे हैं, ठीक है, आप अब मुझे ये बता रहे हैं कि fifty three thousand instalment amount नहीं है। मैंने कहा बहुत बढ़िया, तो इंस्टॉलमेंट अमाउंट क्या है? आपने कहा इंस्टॉलमेंट अमाउंट है नाइन्टी थाउजेंड, ये जो आपका नाइन्टी थाउजेंड दिख रहा है ये, और प्लस फिफ्टी थ्री थाउजेंड। अब आप मुझे बता रहे हैं, ठीक है, <laughs> ninety thousand plus fifty three thousand, तो ये आपका आंसर आ रहा है one lakh forty three thousand. तो आपने कहा हाँ जी यही आपका इंस्टॉलमेंट अमाउंट है। मैंने कहा बिल्कुल राइट है, बहुत ही बढ़िया, आपने ये फॉर्मूला का यूज़ किया और आपने मुझे बता दिया कि four one lakh forty three thousand, one lakh forty three thousand आपका, one lakh forty three thousand आपका जो है इंस्टॉलमेंट अमाउंट है, जिस पे आप ten divide by one hundred ten calculate करके इंटरेस्ट निकालेंगे, ठीक है। फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, हमारा जो फॉर्मूला है बड़ा ही सिंपल है। फर्स्ट ईयर का आप कैलकुलेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे ऊपर का जो है कैश प्राइस लेना है, ऊपर का कैश प्राइस लोगे नाइन्टी थाउजेंड, ऊपर का कैश प्राइस लेना है नाइन्टी थाउजेंड, और यहाँ पे नीचे का जो है करंट ईयर का वो आपका इंस्टॉलमेंट अमाउंट, तो ninety thousand plus fifty three thousand ये आपका निकल के आया one lakh forty three thousand. Second year की कैलकुलेशन कर रहे थे तब भी ऐसा ही था, तब भी ऐसा ही था कि करंट ईयर का, करंट ईयर का जो है इंस्टॉलमेंट अमाउंट लेंगे और कैश प्राइस ऊपर का अमाउंट का लेंगे। लेकिन जब थर्ड ईयर की कैलकुलेशन कर रहे थे तो हमने देखा कि इसके ऊपर का कोई भी किसी भी तरीके से कोई भी आपका हफ्ता नहीं है, ठीक है, कोई भी इंस्टॉलमेंट नहीं है। तो यहाँ पे बड़ी सिंपल सी बात है, ऊपर का इंस्टॉलमेंट ही नहीं है तो ऊपर की कोई कैश प्राइस लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जो इंस्टॉलमेंट अमाउंट है, जो इंस्टॉलमेंट अमाउंट है उसे ही लेके आप इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लीजिए। मेरी बात समझ में आ रही है? सेकेंड ईयर की कैलकुलेशन की तो हमारे ऊपर था कैश प्राइस, लेकिन थर्ड ईयर के ऊपर कोई भी कैश प्राइस नहीं है, ठीक है। अगर ऊपर का कैश प्राइस ही नहीं है तो फिर आप जो है यहाँ पे फिफ्टी फाइव थाउजेंड को यहाँ पे कंसिडर कर लीजिए। लेकिन अगर ऊपर कोई कैश प्राइस है तो उसे ऐड करना और फिर उसका जो टोटल आया उस पर जो है आप कैलकुलेट करना इंटरेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आपने मुझे बताया कि फर्स्ट ईयर की कैलकुलेशन कर रहे हो तो ऊपर का जो कैश प्राइस है नाइन्टी थाउजेंड उसे ऐड करते हुए यहाँ पे आप जो है टोटल लगा लेना वन फोर्टी थ्री थाउजेंड।
और उस पर जो है आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। बताइए कितना आ रहा है, one forty three thousand into ten divide by one hundred ten. तो ये आपका आंसर आ रहा है, ये आपका आंसर आ रहा है यहाँ पे थर्टीन थाउजेंड, थर्टीन थाउजेंड आपका आंसर आ रहा है। क्लियर है, थर्टीन थाउजेंड आपका आंसर आ रहा है। ओके, थर्टीन थाउजेंड आपका आंसर आ गया। ठीक है जी, थर्टीन थाउजेंड आंसर आ गया। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ और एक सवाल। आपने कहा सर जी बताओ, हर, हर एक पॉइंट हमें क्लियर हो रहा है, आप बताओ सिर्फ और सिर्फ। मैंने पूछा कि आप बताओ कि कैश प्राइस क्या होगा। आपने कहा अब गलती नहीं करेंगे हम। मैंने कहा अच्छा जी, क्या गलती नहीं करोगे? सर जी हम गलती ये नहीं करेंगे कि फिफ्टी थ्री थाउजेंड में से थर्टीन थाउजेंड माइनस करके फिफ्टी थ्री थाउजेंड में से माइनस किया थर्टीन थाउजेंड, आपको हम ये फोर्टी थाउजेंड कैश प्राइस है ये नहीं कहेंगे। मैंने कहा वाह, तो कैश प्राइस क्या होगी? आपने कहा देखिए सर जी, ऊपर का कैश प्राइस लेना है और नीचे का इंस्टॉलमेंट अमाउंट, इन दोनों का टोटल में से जो है आप इंटरेस्ट माइनस करेंगे, क्योंकि one lakh forty three thousand आपका इंस्टॉलमेंट अमाउंट है। ये जो आपका ये फिफ्टी थ्री थाउजेंड है ये इंस्टॉलमेंट अमाउंट नहीं है, ये इंस्टॉलमेंट अमाउंट तो सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट का है, जबकि फर्स्ट ईयर में जो है सेकंड और थर्ड दोनों का मिला हुआ होता है। ठीक है, तो ये नाइन्टी थाउजेंड में ये मिला हुआ है, तो ninety thousand plus first year का instalment is equal to one lakh forty three thousand. इस पे जो है आपका इंटरेस्ट माइनस करेंगे और आपका कैश प्राइस निकल के आएगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो one lakh forty three thousand में से थर्टीन थाउजेंड माइनस कर दिया तो आपका आंसर आ गया cash price one lakh thirty thousand, one lakh thirty thousand. अब आप जो है बहुत समझदार हो चुके हैं, अब बहुत समझदार हो चुके हैं, रियल में बहुत समझदार हो चुके हैं। आपने इतनी अच्छे से कैलकुलेशन बता दी मुझे, आपने करवाया है ये क्वेश्चन, ठीक है, आपने करवाया है क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से। अच्छा, मैंने एक और क्वेश्चन पूछा कि डाउन पेमेंट में इंटरेस्ट की कैलकुलेशन नहीं करोगे? आपने कहा बिल्कुल भी नहीं। मैंने कहा क्यों? क्योंकि डाउन पेमेंट तो तुरंत पे होता है ना, उस पर थोड़ी ना कोई कैलकुलेशन होगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या पूछा था? क्वेश्चन में पूछा था कि आपको कैश प्राइस बताना है, वो तो हमने बता दिया, कैश प्राइस हर एक ट्रांजेक्शन का बता दिया। उसने कहा था इंटरेस्ट हर एक ट्रांजेक्शन का बताओ, वो भी बता दिया, ठीक है, फाइव थाउजेंड, नाइन थाउजेंड और थर्टीन थाउजेंड। और यहाँ पे कहा गया था, यहाँ पे कहा गया था कि कैश प्राइस ऑफ, यहाँ पे पूछा गया था कैश प्राइस ऑफ ट्रक आपको बताना है कि ट्रक का एग्जैक्ट कैश प्राइस कितना होगा। तो सीधी सी बात है, देखिए ट्रक का एग्जैक्ट कैश प्राइस होगा, आपने जो यहाँ पे फर्स्ट ईयर का, फर्स्ट ईयर का जो कैश प्राइस होता है वो लेना है। फर्स्ट ईयर का यहाँ पे कैश प्राइस कितना है, वन लाख थर्टी थाउजेंड। ये वन लाख थर्टी थाउजेंड में ये सेकेंड और थर्ड दोनों का मिला हुआ होता है, ठीक है। तो वन लाख थर्टी थाउजेंड में ये सब कुछ मिला हुआ होता है फर्स्ट ईयर का, ठीक है। तो one lakh thirty thousand plus आपने सेवेंटी थाउजेंड लेना है। सेवेंटी थाउजेंड क्या है? डाउन पेमेंट। आपका फॉर्मूला होता है कि फर्स्ट ईयर का जो आपका कैश प्राइस अमाउंट है और plus seventy thousand down payment, ठीक है। तो ये दोनों को ऐड करते हुए आपको जो है अपना टोटल कंट्रीब्यू सॉरी टोटल आपका कैश प्राइस निकाल लेना है टू लाख। ये टू लाख क्या है? ये टू लाख है, इसका मतलब क्या हुआ टू लाख का? टू लाख का मतलब हुआ कि आपने जो है ये ट्रक परचेज करा है, ये जो ट्रक परचेज करा है, ट्रक परचेज किया है वो कितने में किया है? टू लाख रुपीज़ में किया है, ठीक है। टू लाख रुपीज़ में एग्जिट आपने करा है परचेज, लेकिन आपने इंटरेस्ट भी पे करा है। देखिए टू लाख रुपीज़ आपकी ट्रक की मेन वैल्यू है, इसमें आपने अलग से इंटरेस्ट भी पे करा है। इंटरेस्ट कितना पे करा है? Three thousand, five thousand plus nine thousand plus thirteen thousand, total कीजिए five thousand plus nine thousand plus thirteen thousand, तो ये आपका टोटल आ रहा है, टोटल आपका आ रहा है ये ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, ठीक है। तो एग्जैक्ट मैं बात करूँ, मैं बात करूँ तो आपने two lakh plus twenty seven thousand pay करा है, ठीक है, समझ में आ रहा है। टू लाख रुपीज़ आपकी मेन अमाउंट है जिसे हम कहते हैं आपकी cash price. Twenty seven thousand आपका इंटरेस्ट है, टोटल आपने two lakh seven twenty seven thousand pay किया है, ठीक है जी। तो ये आपका सॉल्यूशन था, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए और इसी तरीके से कैलकुलेशन करेंगे। आपको जो है मॉड्यूल में थोड़ा सा डिफरेंट टाइप में कैलकुलेशन दिया है, लेकिन इसे फॉलो ना करें, हमारा एक बेस्ट ट्रिक यही है, ठीक है। हर एक क्वेश्चन में आप इसी तरीके से फॉर्मेट को आप जो है यूज़ करेंगे, ठीक है। हर एक क्वेश्चन में जो है आप इसी फॉर्मेट को आप यूज़ करेंगे, क्लियर है। इसी फॉर्मेट को आप यूज़ करेंगे कि इंटरेस्ट पहला column, second column cash price और तीसरा कॉलम इंस्टॉलमेंट, ठीक है। इंस्टॉलमेंट का मतलब होता है कैश प्राइस प्लस आपका इंटरेस्ट, ठीक है। अब सबसे पहले आप जो है इसे वीडियो को मैं यहीं पे स्टॉप कर देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो से आप जो है हम Illustration 2 डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप सबसे पहले इसे अच्छे से, बहुत अच्छे से जो है इसे कंसिडर कर लीजिए कि आपको क्या अच्छे से सारा पॉइंट क्लियर हो चुका है, ठीक है। अगर नहीं हुआ है तो उसे फिर से इस, इस वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। इसके बाद Illustration 2 से स्टार्ट करें। देखिए बहुत टाइम लगा के इसलिए समझाया कि Illustration 2 से अब जो है हम अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है, थोड़ा सा फास्ट कर पाएंगे। यहाँ पे बड़ी ही डिटेल में आपको जो है लिख के आपको जो है मैंने समझा दिया है, ओके। चलिए।